Welcome back. आज हम ये एक इंटरेस्टिंग सा part design करेंगे, एक fruit basket को डिजाइन करेंगे और देखेंगे किस तरह थोड़े से स्टेप्स में हम इस तरह का कोई भी part design कर सकते हैं। अब इस पार्ट को जब हम ड्रॉ करेंगे तो सबसे पहले रिवॉल्व एक्सट्रूजन की कमांड यूज करते हुए इस तरह की एक बास्केट की शेप ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद डिफरेंट पैटर्निंग की कमांड्स यूज करके ये जो अंदर वाले हमारे पास एक्सट्रूजन कट्स हैं इनको हम ड्रॉ करेंगे। तो देखते हैं इस तरह का या इस तरह का कोई भी हम सिमिलर पार्ट किस तरह से ड्रॉ करते होते हैं। न्यू part design में चलते हैं और रिक्वायर्ड प्लेन फ्रंट प्लेन पे सिलेक्ट करते हैं। एक सेंटर लाइन सबसे पहले ड्रॉ कर लेते हैं और उसके बाद मैंने जो उसका पार्ट क्रॉस सेक्शनल ड्रॉ करना है इसके लिए मैं यहाँ पे एक स्केच ड्रॉ कर लेता हूं। अब मैं इसको रिक्वायर्ड डायमेंशन दे देता हूं। सो दिस इज 100 मिलीमीटर और ये मेरे पास इसको हम 150 मिलीमीटर डायमेंशन दे देते हैं और जो कर्व है उसको हम रेडियस दे देते हैं 10 मिलीमीटर और उसके बाद एक हम और डायमेंशन देते हैं जिसमें ये वाली जो एंगल है मेरे पास दैट इज 105 डिग्री। ओके, तो ये मेरे पास जो है वो डिफाइन है। फीचर्स में चलते हैं और यहाँ पे रिवॉल्व बॉस बेस को सिलेक्ट करते हैं। हमारा ऑब्वियसली स्केच करंटली ओपन है, इसको यस कर दें और ओके कर दें तो ये हम देख सकते हैं हमारे पास प्रीव्यू आ रहा है। क्लिक ओके करते हैं तो ये मेरे पास जो मेरा बेसिक फीचर है वो ड्रॉ हो गया। अब जरा देखें किस तरह मैं एक्सट्रूजन कट्स क्रिएट करूंगा। एक्सट्रूजन कट क्रिएट करने से पहले मैं कुछ एजेस को फिलेट भी क्विकली कर लेता हूं। 10 मिलीमीटर के मैंने फिलेट्स देने हैं, एक इस एज को और एक ये नीचे वाले दो, ये नीचे वाला एज और अंदर वाला जो एज है इसको मैंने फिलेट दे देना है 10 मिलीमीटर। ओके, अब एक्सट्रूजन कट्स क्रिएट करने हैं, उसके लिए अगेन फ्रंट प्लेन सेलेक्ट करते हैं और स्केच में चलते हैं। एक मैं सेंटर लाइन ड्रॉ कर लेता हूं, तो ओरिजिन से मैं एक straight centre line, vertical centre line draw कर लेते हैं। सेंटर रेक्टेंगल सेलेक्ट करते हैं और समवेयर इस पॉइंट पे मैं एक रेक्टेंगल ड्रॉ करता हूं। इनकी रिक्वायर्ड डायमेंशंस देते हैं। 5 5 मिलीमीटर मेरे पास एक स्क्वायर है जिसकी डायमेंशन देनी है। एक को मैंने डायमेंशन दे दी, दूसरे को मैंने इक्वल का रिलेशन दे दिया और एक और डायमेंशन दे देते हैं इस पॉइंट की और इस पॉइंट के साथ दैट इज 30 मिलीमीटर। तो ये मेरे पास जो है वो स्क्वायर कंप्लीटली डिफाइन है। अब चलते हैं और इसको लीनियर पैटर्न के जरिए हम और भी कुछ क्रिएट्स हमने करने हैं। तो यहाँ पे अलॉन्ग द वाई एक्सिस इसको हम 1 कर देते हैं अलॉन्ग एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को हम 12 कर देते हैं। और एंटिटीज टू पैटर्न सेलेक्ट करते हैं। एंटिटीज टू पैटर्न में हमारे पास ये वाला स्क्वायर है, 1 2 3 4 ऑपोजिट डायरेक्शन। ये हमारे पास जो है वो लीनियर पैटर्न क्रिएट हो गए हैं। क्लिक ओके। अब हमने एक्सट्रूजन कट में चल, चलते हैं और इसी पैटर्न पे एक्सट्रूजन कट करते हैं किसी एक तरफ। तो यहाँ पे थ्रू ऑल किसी एक तरफ हम सिलेक्ट करते हैं, क्लिक ओके। तो ये हमारे पास एक तरफ जो है वो कट्स आ चुके हैं। अब हमने ये वाले cuts all along its surface, rounded surface लेके आने हैं। वो किस तरह लेके आ सकते हैं? सर्कुलर पैटर्न की कमांड से। तो सर्कुलर पैटर्न की कमांड सेलेक्ट करते हैं, required features to pattern select करते हैं। इसके लिए हमारे पास ये वाले जो कट एक्सट्रूजन कट्स हैं इन्हीं को क्रिएट, सेलेक्ट करेंगे डायरेक्शन में जाएंगे, डायरेक्शन कोई भी आप सर्कुलर डायरेक्शन दे सकते हैं जिसके भी अबाउट मैंने इसको पैटर्न करना है। तो जिस तरह ये वाली मैं सर्कुलर डायरेक्शन सेलेक्ट कर सकता हूं। यहाँ पे मैंने रिक्वायर्ड इंस्टेंसेस 50 रखने हैं और क्लिक ओके करते हैं तो ये मेरे पास जो है वो पैटर्न्स क्रिएट हो जाएंगे। थोड़ा सा ये टाइम लेंगे क्योंकि हमारे पास बहुत सारे इंस्टेंसेस हैं जो हमने क्रिएट किए हुए हैं, तो इन इंस्टेंसेस को क्रिएट करने में थोड़ा सा SolidWorks जो है वो टाइम लेगा। तो एनीवेज ये हमारे पास जो है वो क्रिएट हो जाएंगे। ये हम देख सकते हैं हमारे पास जो है वो एक Fruit Basket इस तरह से क्रिएट हो गई है। इसको फाइनली हम अपीयरेंस दे देते हैं। तो यहीं पे हम अपीयरेंस में जाते हैं और यहाँ पे हम let's suppose plastic की अगर अपीयरेंस देनी है तो मीडियम ग्लॉस सेलेक्ट करते हैं और ये वाला मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये चीज, ये मटेरियल, ये सिर्फ एक्सट्रूजन कट में आ गया। अगेन इसको देते हैं तो ये मेरे पास जो है वो कंप्लीट पार्ट पे आ जाएगा। तो इसको हम प्लेन वाइट कर देते हैं। तो ये हमारे पास जो है वो एक Fruit Basket या कोई भी बास्केट इस तरह की सिमिलर जो पार्ट है उस तरह का हम क्रिएट कर सकते हैं। स्टिल इस पार्ट को बनाते हुए अगर कोई क्वेश्चन आपका आ रहा है तो इसी वीडियो को कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video.